हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस कल की वीडियो में हमने देखा कि रुद्रप्रयाग का जो पार्ट वन है हमने कंप्लीट कर लिया है, जिसमें कि हमने रुद्रप्रयाग की भौगोलिक स्थिति, इतिहास और कुछ प्रसिद्ध मंदिर पर्यटक स्थलों के बारे में जाना था। तो आज की जो पार्ट टू वीडियो है इसमें आपका रुद्रप्रयाग जिला कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं तालों से। तो इस वीडियो में हम ताल और कुछ विविध जो यहाँ पर रुद्रप्रयाग के बारे में चीज़ें रह गई हैं उसको हम जानेंगे। तो इस वीडियो में रुद्रप्रयाग जिला हमारा कंप्लीट होने के बाद उसके बाद हम प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे जो कि रुद्रप्रयाग के टॉप एमसीक्यूज़ होने वाले हैं, हमारे एग्जाम पर्पज़ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप वीडियो को ध्यान से देखें ताकि आप प्रैक्टिस सेट के सारे ही क्वेश्चन के आंसर दे सकें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो देखिए रुद्रप्रयाग जो है एक ताल, बुग्याल, ग्लेशियर इन सभी प्राकृतिक संपदाओं से भरा हुआ एक जिला है। तो उसमें रुद्रप्रयाग में जो ताल है उसमें सबसे पहला मेन ताल आता है वासुकी ताल। अभी वासुकी ताल में आपका अगर ऑप्शन में टिहरी, रुद्रप्रयाग इन दोनों में से कोई एक पूछा जाए तो टिहरी आपको ऑप्शन में क्लिक करना है। लेकिन वासुकी ताल जो है टिहरी और रुद्रप्रयाग दोनों के ही सीमाओं पर यानी कि बॉर्डर पर है। तो टिहरी रुद्रप्रयाग जिले बॉर्डर पर आता है वासुकी ताल। इस वासुकी ताल की खासियत यह है कि इसमें जो पानी है वो लाल रंग का होता है और यहाँ पर नीले रंग के कमल भी देखने को मिलते हैं। वासुकी ताल की जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो केदारनाथ के पास में स्थित है। तो पहला ताल ये हो गया। फिर नेक्स्ट ताल आता है चौराबाड़ी ताल। चौराबाड़ी ताल का नाम गांधी सरोवर भी है और इसको सरवदी ताल भी कहा जाता है। ये भी केदारनाथ के पास में ही स्थित है। अब जो चौराबाड़ी ताल है उसका एक नाम गांधी सरोवर इसीलिए रखा गया है क्योंकि गांधी जी की मृत्यु के बाद 1948 में गांधी जी की अस्थियों को इसी ताल में विसर्जित किया गया था। तो ये ताल आपको केदारनाथ मंदिर के पास देखने को मिलेगा, जिसके तीन नाम हैं, चौराबाड़ी ताल, गांधी सरोवर और सरवदी ताल। नेक्स्ट ताल जो आता है यहाँ पर वो है देवरिया ताल। कई बार क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है, इसलिए आपको इसको याद रखना है। देवरिया ताल जो कि तुंगनाथ मंदिर के पास है, पास में है, या फिर आप उखीमठ के पास में इसको कह सकते हो। तुंगनाथ उखीमठ मंदिर के पास में है। अब जो देवरिया ताल है इसका पुराणों में नाम कहा गया था इंद्र सरोवर। तो इसका पुराणों में नाम है इंद्र सरोवर। और इसमें चौखंबा शिख जो चौखंबा शिखर है यहाँ पर, तो उसमें उसका जो प्रतिबिंब है वो इस ताल में दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स तुंगनाथ के पास में जो चौखंबा शिखर है उसका प्रतिबिंब देवरिया ताल के में दिखाई देता है, यानी कि उसकी छाया पड़ती है। अब जो कुछ अन्य फेमस ताल हैं वो है बधानी ताल, भेंक ताल जो कि अंडाकार है, सुखदी और बिसुड़ी ताल। तो ये कुछ और ताल हैं जिनके नाम आपको याद रखने हैं। भेंक ताल आपको उसका आकार याद रखना है, अंडाकार में है भेंक ताल, ठीक है।
अब आते हैं हम रुद्रप्रयाग के कुछ प्रमुख बुग्यालों के बारे में। बुग्याल यानी कि हरे भरे घास के मैदान। सबसे फ़ेमस जो यहाँ पर बुग्याल है वो है चोपता बुग्याल, क्योंकि यह देखने में बहुत ही सुंदर है, इसीलिए इसे गढ़वाल का स्विट्जरलैंड भी कहा गया है। फिर उसके बाद आता है कसनी खर्क बुग्याल, जो कि मदमहेश्वर बुग्याल भी कहलाता है, क्योंकि यह मदमहेश्वर नाथ मंदिर के पास में स्थित है। अगला है बर्मी और मननी बुग्याल, ये भी आपके रुद्रप्रयाग ज़िले के दो बुग्याल हैं। एक आपका अली बुग्याल आता है, ठीक है, अली बुग्याल, तो ये आपका चमोली और रुद्रप्रयाग के बॉर्डर में आपका पड़ता है, ठीक है, अली बुग्याल। दुगलबिट्टा बुग्याल, बिसुड़ी बुग्याल, टिंगरी बुग्याल, थौली और थजमानी, ये भी कुछ अन्य रुद्रप्रयाग में स्थित बुग्याल हैं। तो फ्रेंड्स आपको सबसे मेन चोपता बुग्याल याद रखना है, कसनी खर्क बुग्याल और मदमहेश्वर बुग्याल को भी आप याद रखना, बाकी अन्य बुग्याल तो आपको पढ़ने ही है। फिर आती हैं रुद्रप्रयाग ज़िले में कुछ शिलाएं, क्योंकि यहाँ पर कुछ शिलाएं बनी हुई हैं, यानी कि पत्थर के बड़े बड़े आकार के पत्थर जो है उनको शिला बोलते हैं। तो यहाँ पर दिव्य शिला और भैरव शिला, ये दोनों ही आपको कहाँ देखने को मिलेगी? केदारनाथ मंदिर के पास, दिव्य शिला और भैरव शिला। एक है यहाँ पर काली शिला, जो कि काली मठ में आपको देखने को मिलेगी। चंद्रशिला बहुत ही फेमस शिला है, क्योंकि यहाँ पर उत्तराखंड का सबसे ऊंचा मंदिर है तुंगनाथ मंदिर, जो कि शिव मंदिर है। तो चंद्रशिला पर्वत पर यह स्थित है, इसलिए इसको आपको ध्यान में रखना है। एक आता है सिल्ला, जिस जो कि है अगस्त्य मुनि के पास, ठीक है। तो ये सभी फेमस शिलाएँ हैं रुद्रप्रयाग ज़िले में। अब यहाँ के जल विद्युत परियोजनाओं के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर विषम भौगोलिक परिस्थिति है, इसीलिए कुछ ज़्यादा यहाँ पर जल विद्युत परियोजना नहीं है। कुछ छोटी मोटी जल विद्युत परियोजना है जिसका नाम है रामबाड़ा और चुन्नी सेमी परियोजना। रामबाड़ा और चुन्नी सेमी परियोजना जो कि कहाँ पर है? मंदाकिनी नदी पर है, क्योंकि रुद्रप्रयाग ज़िले में मंदाकिनी नदी बहती है। तो ये हो गई दो आपकी जल विद्युत परियोजनाएं, रामबाड़ा और चुन्नी सेमी परियोजना। अब आते हैं हम रुद्रप्रयाग जिले के ग्लेशियर यानी कि हिमनद पर। तो हिमनदों में सबसे फेमस जो हिमनद है वो है केदारनाथ ग्लेशियर। केदारनाथ ग्लेशियर आपका केदारनाथ मंदिर के पास में है। चौराबाड़ी ग्लेशियर आपका चौराबाड़ी ताल के पास में है, जो कि शरवती ताल गांधी सरोवर भी कहलाता है, इसलिए चौराबाड़ी ग्लेशियर उसी के पास में है। तो ग्लेशियर के बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं कुंड। तो कई सारे रुद्रप्रयाग ज़िले में कुंड हैं जिनके आपको नाम पता होनी चाहिए। मोस्टली एग्ज़ाम में इतना ज़्यादा डीप नहीं पूछते हैं, फिर भी आपको कुंड के नाम पता होनी चाहिए क्योंकि आपसे कभी मैचिंग में पूछा जा सकता है। एक यहाँ पर है नंदी कुंड, जो कि मधुगंगा पर मधुगंगा पर स्थित है। ठंडा पानी यहाँ पर आपको मिलेगा, यानी कि ये ठंडा, ठंडे जल का कुंड है। नंदी कुंड कहाँ पर है? रुद्रप्रयाग में। गौरी कुंड और भौरी अमोला कुंड है यहाँ पर, ये दोनों ही गर्म पानी के कुंड हैं रुद्रप्रयाग में। इसके अलावा नाग कुंड, ब्रह्म कुंड और सरस्वती कुंड, ये तीनों कुंड कहाँ पर है? त्रिजुगी नारायण मंदिर, जहाँ पर कि गौरा पार्वती शिव पार्वती का विवाह हुआ था तो उसी उस मंदिर के पास में है ये नागकुंड, ब्रह्मकुंड और सरस्वती कुंड। अब यहाँ पर तीन चार और कुंड है, हंस, रेतस, रंभा और उदक। तो हंस, रेतस, रंभा और उदक कुंड ये केदारनाथ मंदिर के पास में स्थित है। एक आता है यहाँ अमृत कुंड जो कि चोपता बुग्याल के पास में है और अंतिम है यहाँ पर पार्वती कुंड। तो ये कुछ मेन मेन कुंड हैं जो कि रुद्रप्रयाग ज़िले में स्थित है। अब यहाँ पर आती है दो तीन गुफाएँ जो कि है, एक है ब्रह्मा गुफा ब्रह्मा गुफा और एक है भीम गुफा। और अगली आती है ध्यान गुफा। ध्यान गुफा इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये क्योंकि केदारनाथ मंदिर में स्थित है ध्यान गुफा। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी ध्यान किया था। ध्यान गुफा केदारनाथ मंदिर में है। अब हम जान लेते हैं रुद्रप्रयाग के बारे में हमारे कुछ छूटे हुए विविध तथ्य। तो रुद्रप्रयाग हमारे उत्तराखंड का सबसे कम उद्योग वाला जिला है और सबसे कम उद्योग यहाँ क्यों है? क्योंकि यहाँ की जो भौगोलिक परिस्थिति है वो उद्योगों के अनुरूप नहीं है। अब देखिए रुद्रप्रयाग ज़िले का जो पांडव नृत्य और बगड़वाल नृत्य है वो काफ़ी प्रसिद्ध है। तो रुद्रप्रयाग ज़िले में पांडव नृत्य और बगड़वाल नृत्य प्रसिद्ध है। कालीमठ घाटी रुद्रप्रयाग में स्थित है, ये मैंने आपको पहले भी बता ही दिया था। कालीमठ घाटी रुद्रप्रयाग में स्थित है। काली शिला भी रुद्रप्रयाग ज़िले में स्थित है। कालीमठ का मंदिर भी रुद्रप्रयाग में स्थित है। फिर आता है दुगल बट्टा, जो कि उखीमठ में नैसर्गिक एक पर्यटक स्थल है। दुगल बिट्टा उखीमठ में स्थित एक सुंदर सा पर्यटक स्थल है, ये भी आपको पता होना चाहिए। राज्य में सबसे कम कृषि योग्य भूमि भी कहाँ है? रुद्रप्रयाग में स्थित है, क्योंकि यहाँ पर भौगोलिक स्थिति अच्छी नहीं है, वो मैंने आपको बता ही दिया। इसीलिए यहाँ पर प्राकृतिक चीज़ें आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, जैसे कि ताल, बुग्याल, ग्लेशियर, कुंड और मंदिर। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर देखिए, मिश्रित वन खेती मॉडल रुद्रप्रयाग के जगत सिंह चौधरी ने ही तैयार किया था। आपने जगत सिंह चौधरी का नाम तो सुना होगा, जिनको जंगली भी कहा जाता है, उनका उपनाम है। जगत सिंह चौधरी जी का उपनाम जंगली रखा गया है। इन्हें 2006 में आर्यभट्ट सम्मान से सम्मानित किया गया। और क्यों किया गया? क्योंकि इन्होंने मिश्रित वन खेती मॉडल दिया था। तो जगत सिंह चौधरी का संबंध रुद्रप्रयाग जिले से है। अब यहाँ पर एक राष्ट्रीय पक्षी संग्रहालय बर्ड म्यूजियम का निर्माण रुद्रप्रयाग जनपद में किया जा रहा है। इसमें पक्षियों की प्रजाति को संरक्षित किया जाएगा। तो राष्ट्रीय पक्षी संग्रहालय संग्रहालय यानी कि बर्ड म्यूजियम का निर्माण हो रहा है रुद्रप्रयाग जिले में। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ रुद्रप्रयाग के बारे में छूटे हुए विविध तथ्य। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। कल हम इससे संबंधित टॉप एमसीक्यू करने वाले हैं, तो आप इसको ध्यान से समझिए, पढ़िए और नोट्स बनाइए। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।